Hey guys, welcome back to knowledge OTT. तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ डिफरेंस किसके बीच में, gulf, strait, delta, peninsula, bay, lagoon और estuary के बीच में। हाँ, ये काफ़ी सरल, लेकिन काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं जब वो गूगल मैप का प्रयोग करते हैं या अदर मैप का प्रयोग करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं gulf क्या होता है। तो gulf एक कह सकते हैं कि एक वाटर बॉडी होती है जो कि दो बड़े land बॉडी के बीच में जाती है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं जैसे gulf ऑफ स्वेज है, तो साइड साइड में एक land बॉडी है और बीच में वाटर बॉडी गई है, तो इसे gulf कहते हैं। तो बेसिकली आप कह सकते हैं कि तीन तरफ से पूरी तरीके से land से घिरा होता है और एक साइड से वाटर आता रहता है, तो ये gulf होता है। आप जानते हैं strait के बारे में। तो strait आपको मालूम होगा जैसे भारत और श्रीलंका मिलता है आपस में, तो उसे strait कहते हैं। strait बेसिकली कह सकते हैं जो दो बड़ी वाटर बॉडीज़ को मिलाने की एक जगह होती है, कनेक्टिंग चीज़ होती है, उसे कह सकते हैं कि strait. तो आप देख रहे हैं कि भारत और श्रीलंका के बीच में ऐसा बनाया गया है। अगर आप अरब सागर से आप इधर आना चाहेंगे बंगाल की खाड़ी, तो आपको इसी strait से होकर गुजरना पड़ेगा। जो स्पेशल बात है वो ये है कि ये नैरो होता है और नेचुरली बना होता है। तो चलते हैं delta के विषय में जानते हैं। delta आप देखेंगे तो जैसे आपको मालूम होगा सुंदरबन delta, जहाँ पर गंगा समुद्र में मिलती हैं, तो वहाँ पर कह सकते हैं एक मिट्टी का एक कह सकते हैं कि थोड़ा सा ज़्यादा जमा जमाव हो जाता है, तो उसे delta कहते हैं, जहाँ पर कई सारे थोड़ा सा जो मिट्टियाँ इकट्ठा होकर एक नई land मास का कह सकते हैं कि land मास क्रिएट करती हैं, उसे ही delta कहते हैं। अब जानते हैं कि आखिरकार क्या होता है estuary. तो estuary आप देखेंगे कुछ ज़्यादा विशेष डिफरेंस नहीं है delta और estuary के बीच में। delta में क्या होता है, कुछ कह सकते हैं जब नदी मिलती है समुद्र में तो कुछ एक कह सकते हैं थल बना लेती हैं, लेकिन अगर थल नहीं बनाती हैं तो उसे कहते हैं estuary, जिसे कहते हैं नदी का मुहाना। estuary को हिंदी में कहते हैं नदी का मुहाना। तो जो अगला है वो है peninsula. peninsula एक विशेष कर कह सकते हैं कि ऐसा भाग होता है जो तीन तरफ से वाटर बॉडी से ढका होता है और केवल एक साइड से जो मेन land है उससे कनेक्ट होता है। और है bay. bay कह सकते हैं कि जो कह सकते हैं कि जैसे आपको मालूम हो कि बंगाल की खाड़ी, तो वो क्या है कि केवल एक तरफ से जो मेन वाटर बॉडी से कनेक्ट है और बाकी ज़्यादातर जो साइड है वहाँ पर वो land मास से कनेक्ट है। और आखिरी है हमारा lagoon. lagoon कह सकते हैं कि एक सपोज कि एक महासागर है, उसके साइड में अगर कोई लेक है या फिर कह सकते हैं कि एक तालाब है, तो उसे lagoon कह सकते हैं, जो कि एक बहुत बड़े वाटर बॉडी से सेपरेट होकर बने होते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।